हेलो दोस्तों, welcome back your channel Vishwajeet classes. तो बता दें कि आज की क्लास बहुत ही शानदार और जानदार होने वाली है। 2024 के एग्ज़ाम जो होने वाले हैं, आपके जितने भी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं, सारे एग्ज़ाम्स के लिए जो हिंदी का सीरीज़ है ये बहुत ही ख़ास और बहुत ही शानदार है, जो आपके एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बनाए गए हैं। तो दोस्तों आप लोग ज़रूर मुझे बताइएगा कि ये सारे टॉपिक्स जो हैं आप टॉपिक बाई टॉपिक पढ़ना चाहते हैं या इसका मिसलेनियस पढ़ना चाहते हैं। अब आप जैसे कि वैसे मैं क्लास ले लूँगा। फ़िलहाल तो आज मैं एक ही टॉपिक से, एक से दो टॉपिक से मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ और बहुत सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे भी गए हैं जो आपको नोट्स भी कराऊंगा। ध्यान रखिएगा, इस क्लास को करने के लिए आप नोट्स को भी करना बहुत ज़रूरी है और नोट्स के लिए आप कॉपी कलम के साथ बैठिएगा, बहुत ही काम की चीज़ है और एग्ज़ाम की चीज़ है, है ना। तो दोस्तों बता दें आज की क्लास क्या क्यों शानदार है। तो देख लीजिए यहाँ पे सारे के कॉन्सेप्ट हम लोग सारी चीज़ों को सीखने वाले हैं, जानने वाले हैं बेहतर तरीके से, और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो है आपको देखने को मिलेगा। तब तक के लिए माँ शारदे लक्ष्मी माता को एक बार याद करते हुए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, तो बात करते हैं आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है। कौन सी लिपि जो है दाएं से बाएं लिखी जाती है? कौन सी लिपि जो है दोस्तों, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, ऑप्शन भी थोड़ा देख लिया जाए इसका, है ना, तो मज़ा आएगा। तो कौन सी लिपि जो है दोस्तों जो दाएं से बाएं लिखी जाती है, इसका आंसर आप सोचिए, एक बार कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। ठीक है, मैं आपको बता दूं, जानकारी के लिए बता दूं कि रोमन और आपका देवनागरी नहीं होगा, दो ऑप्शन आपका यूं ही कट गया। अब मुझे बताइए क्या आंसर होगा इसका। दो तो यूं ही आपका ऑप्शन कट गए, तो क्या होना चाहिए? तो जो बच्चे, जो विद्यार्थी सी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल ऑप्शन राइट होगा, ठीक है ना। कई जगह फारसी भी लिखा रहता है तो आप, आप सर्च मारिएगा तो पता चल जाएगा राइट आंसर, है ना। तो दोस्तों बात करते हैं आज का अगला क्वेश्चन, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। देवनागरी लिपि क्या है, है ना। जो देवनागरी लिपि है वो आखिरकार है क्या भाई साहब, कैसी लिपि है ये? अक्षरात्मक है, वर्णात्मक लिपि है, चित्र लिपि है या सूत्र लिपि है? किस टाइप का यह लिपि है? जो देवनागरी लिपि है वह किस टाइप की लिपि है, आप मुझे बताइए क्या आंसर होगा। ऑप्शन आपके सामने है, ए होगा, बी होगा, सी होगा या इनमें से डी होगा। क्या ऑप्शन होने वाला है? ठीक है, बहुत लोग अपने दिमाग में सोच भी लिए होंगे, आंसर भी सोच लिए होंगे, आंसर आप दे सकते हो, बिल्कुल दे सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? तो बिल्कुल जो भी ए के साथ जा रहे हैं वो बिल्कुल राइट है। आइए दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक और चीज़ आपको बता दें जानकारी के लिए, पहले के समय में जो देवनागरी लिपि थी उसको कैथी भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था जी? कैथी। इसके अलावा महाजनी के नाम से भी जाना जाता है। इसको क्या कहता है जी? महाजनी। याद रखिएगा, इसका नाम है, अन्य स्रोत नाम है, है ना, महाजनी के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा इसे गुजराती, राजस्थानी के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, याद रखिएगा ये सारी बातें। तो दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और जवाब देने का प्रयास कीजिएगा, है ना। रोमन लिपि क्या है? देखिए बहुत ही सुंदर क्वेश्चन आपके सामने है। लिपि से लिपि कराने के बाद आपको न्यू टॉपिक जो है उससे भी क्वेश्चन मैं कराने वाला हूँ, बहुत ही शानदार क्वेश्चन कराने वाला हूँ। तो रोमन लिपि क्या है भाई साहब, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। तो जो भी क्वेश्चन अगर क्या आपका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, क्या होने वाला है सही जवाब, कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर। और दूसरी बात, आप लोग तो शायद भूल ही गए होंगे, जितना अधिक से अधिक हो पहले शेयर किया जाए। एक मिनट में इंतज़ार कर लेता हूँ, स्टेटस से लेकर जो भी जहाँ तक आप शेयर कर सकते हैं, जितना अधिक कर सकते हैं, ग्रुप में कर सकते हैं, एक बार भाई साहब शेयर तो बनता है। मैं आपको बता दूं कि सारे कंटेंट आपको अच्छे लग रहे होंगे, क्वालिटी के कंटेंट लग रहे होंगे और बेहतर क्वेश्चन लग रहे होंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ। और आप लोग जितना अधिक हो जितना अधिक हो आप शेयर करें एक बार, है ना। दूसरी चीज़, जो ही लाइक नहीं किए लाइक कर लें, लाइक से कुछ मिलता नहीं, बस मोटिवेशन मिलती है। दूसरी चीज़ बता दें आपको, जो भी नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे, आपके एग्ज़ाम के साथ और एग्ज़ाम के बाद भी ये चैनल आपका बहुत ही बेहतर चीज़ देने वाला है, है ना। तो दोस्तों, तो आपने सही जवाब दिया कि बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फटाफट एक बार शेयर कर लिया जाए, है ना। तो दोस्तों आगे की क्वेश्चन हम बात करते हैं, उसके बाद भारत की प्राचीन लिपि कौन सी है, सबसे पूछ रहा है, बहुत ही आसान क्वेश्चन। सबसे प्राचीन लिपि कौन सी है? ब्राह्मी होगी, है ना, ब्राह्मी होगी। थोड़ा देखिए ब्राह्मी जो है यहाँ पर हिंदी का टाइम टाइपिंग है, ठीक है ना, एक ही होना चाहिए फिर भी वो सही है। देवनागरी होगी, संस्कृत होगा या रोमन होगा, क्या हो सकता है इसका राइट आंसर? फटाक से कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। और जो भी विद्यार्थी, जो भी मेरे मित्र जो हैं, अगर ऑप्शन ए के साथ जा रहे हैं तो बिल्कुल राइट है, हंड्रेड परसेंट राइट है, इसमें नो डाउट है, है ना। तो आज के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और जवाब देने का प्रयास कीजिए। हिंदी की जो लिपि है वो क्या है? जो हिंदी भाषा है उसकी लिपि क्या है? क्या ऑप्शन संस्कृत हो जाएगा, चीनी हो जाएगा, देवनागरी हो जाएगा या रोमन हो सकता है? क्या हो सकता है इसका राइट आंसर?
जल्द से जल्द आप सोचिए और कमेंट कीजिए या मन में सोच के आंसर बताने का प्रयास कीजिए। और लास्ट में एक और बात ध्यान रखिएगा, आप बता कर जाइएगा आपने कितने में कितने अच्छे नंबर लेकर आए, आप कमेंट करके बताइएगा। इससे क्या होता है कि मुझे पता चलता है कि आपका वीकेस्ट आई मीन्स सबसे कमज़ोर और सबसे बेहतर टॉपिक कौन सा कौन सा रेडी हो चुका है। तो जो भी जा रहे हैं, अगर सी के साथ जा रहे हैं तो बिल्कुल राइट आंसर होगा, बिल्कुल इसमें कोई डाउट नहीं है। तो आज के अगले क्वेश्चन तो बढ़ रहा है, संस्कृत, मराठी और नेपाली भाषाओं की लिपि क्या है? बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, आपको प्रैक्टिस करना है, आंसर देना है ना। ध्यान रखिएगा, इस वीडियो को बनाने के उद्देश्य की है कि आपके प्रैक्टिस हो जाए, कुछ रिवीजन हो जाए, कुछ जानकारी आपको मिल जाए, बस यही है। और एग्जाम इस बार है तो वीडियो आप अंत तक जरूर देखिएगा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाला है, नोट्स भी आगे मिलने वाला है आगे। और बहुत जल्द मैं आपको कुछ एग्ज़ाम के लिए आपको कुछ बातें बताऊंगा, थोड़ा सा वेट कर लीजिए, है ना। संस्कृत, मराठी और नेपाली इस भाषाओं के जो लिपि है वह कौन सी है? क्या संस्कृत हो सकता है, चीनी हो सकता है, देवनागरी हो सकता है, रोमन हो सकता है? मुझे उम्मीद है कि सभी लोग सी के साथ जा रहे होंगे, बिल्कुल जो सी के साथ जा रहे हैं वो राइट है। आज के अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों एक बार ध्यान रखिएगा, लाइक तो रुकना नहीं चाहिए, शेयर भी नहीं रुकना चाहिए। जो मेरे दोस्त नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें। और लास्ट में आप कमेंट कर बताइएगा किस टॉपिक पर आप क्लास करना चाहते हो, उस पर ज़रूर वीडियो बनाई जाएगी, वीडियो क्लास दी जाएगी, है ना। और जो भी दिक्कत है आप मुझे कमेंट करें, है ना। तो दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अब ये खत्म होने वाला है, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम लोग दूसरे टॉपिक से स्टार्ट करेंगे। देवनागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? जो कह रहे हैं ना देवनागरी लिपि आप देख रहे हो ना, उसका विकास किस लिपि से हुआ है, आखिरकार किस लिपि से इसका निर्माण हुआ है? क्या संस्कृत हो सकता है, गुरुमुखी हो सकता है, ब्राह्मी हो सकता है या गुरुमुखी, ये दो ऑप्शन है यहाँ पर। तो क्या आंसर हो सकता है? तो बिल्कुल आप जा रहे होंगे सी के साथ, तो सी वाले एकदम बिल्कुल राइट हो जाएंगे, इसमें कोई डाउट ही नहीं बनता है। तो दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बात करूं, देखिए बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। यहाँ से एक नए टॉपिक का आगाज़ कर रहे हैं, न्यू टॉपिक जो है आप यहाँ से कीजिएगा। और ये टॉपिक जो है आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसा कोई एग्जाम नहीं है जहाँ से यहाँ यह टॉपिक पूछा ना गया हो, ठीक है। तो दोस्तों आप बताइए इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। जो ड का उच्चारण स्थान है वह क्या हो सकता है? ऑप्शन आपके सामने है। जो ड का उच्चारण स्थान है वो क्या हो सकता है? क्या मूर्धा हो सकता है, तालु हो सकता है, ओष्ठ हो सकता है, कंठ हो सकता है? क्या होगा इसका सही जवाब? देखिए आपको जानकारी के लिए बता दें, जो कवर्ग होता है, कौन होता है? कवर्ग जो होता है, कवर्ग मतलब समझते हैं ना, जितने क में आते हैं वो सारे को बोलते हैं कवर्ग। चवर्ग जो होता है जो पूरा आते हैं, तो जितने भी कवर्ग होते हैं वो सारे के सारे जो हैं आपके सारे के सारे जो हैं आपके कंठ से होते हैं। इस बात को भूलना नहीं है। किससे होते हैं जी? कंठ से होते हैं। तो आपने आपके दिमाग में बैठ गया होगा जितने भी कवर्ग होते हैं, पांच जो अक्षर होते हैं, वर्ण होते हैं, वो सारे के सारे किससे होंगे जी? कंठ से। अगर आपसे मैं पूछ दूँ ख का उच्चारण स्थान क्या होगा तो बिल्कुल कंठ कंठ होगा। अगर मैं ग पूछ दूँ तो बिल्कुल कंठ होगा। अंग तो पूछा हूँ, है ना, तो आप समझ रहे हैं ना बात को। चलिए बिल्कुल समझ रहे होंगे, इसमें कोई शक ही नहीं है। दोस्तों आज अगले क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर थोड़ा कुछ जानकारी है, आप इसे एकदम बिल्कुल अच्छे से जानिए। अगर बात किया जाए हिंदी वर्णमाला में टोटल वर्णों की संख्या या ध्वनियों की संख्या बात किया जाए तो बावन होते हैं। कितने होते हैं जी? तो कहिएगा सर फिफ्टी टू होते हैं, बावन होते हैं, इस चीज़ को भूलना नहीं है। दूसरी चीज़ बात किया जाए, जो स्वर वर्ण होते हैं ग्यारह होते हैं, है ना, और जो अयोगवाह होते हैं या अनुस्वार दोनों मिलाकर वह टोटल दो होते हैं। जैसे अंश नहीं कहता अह, अह तो हो गया विसर्ग, अह ना बोलते हैं अनार वाला अड़ा लगाकर यहाँ पर देख सकते हो, तो दोनों मिलाकर इसकी संख्या दो होती है, भूलना नहीं है। और मैं स्पर्श व्यंजन की बात करूँ यानी कवर्ग से लेकर पवर्ग तक, ये कहाँ से कहाँ तक, कवर्ग से लेकर पवर्ग तक मैं बात करूँ तो ये सारे के सारे टोटल मिलाकर पच्चीस होते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी होती है तो बिल्कुल आप बताइए कवर्ग से लेकर पवर्ग पवर्ग तक, और इसकी काउंटिंग आप कीजिएगा ना तो पच्चीस ही आएगा, है ना। देखिए बहुत ही खास ये चीज़ है, जानना जरूरी है आपको और आपके एग्जाम के लिए। जो यर लवा होते हैं, यर लवा, इसे बोलते हैं अंतस्थ व्यंजन। बार बार आगे चलकर जब सघोष सघोष में पढ़ाऊँगा, अल्पप्राण महाप्राण से भी क्वेश्चन आपको लाऊंगा, तो उसमें ये आपको बार बार देखने को मिलेगा अंतस्थ व्यंजन कौन होते हैं, यर अलावा इनकी संख्या चार होती है। कितनी संख्या होती है? चार होती है। उसके अलावा स स स आप पढ़े होंगे लोग, स स स ह, तो इससे क्या होता है उष्म, इसे कहते हैं उस मुँह से उष्मा निकलता है इसलिए उष्ण व्यंजन कहलाता है। और इसकी भी संख्या कितनी होती है? चार होती है। उसके अलावा छत्र ज्ञान सुने होंगे संयुक्त व्यंजन, कौन सा व्यंजन? संयुक्त व्यंजन के नाम सुने होंगे लोग, इसकी भी संख्या कितनी होती है? चार होती है। और ये जो है हिंदी के अपने दो स्वर सॉरी व्यंजन होते हैं, इसको भी आप आसानी से देख सकते हो। यहाँ मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ और आप अच्छे से इसको लिख लीजिए, देख लीजिए, आपके ये काम की चीज़ें हैं। क्लियर है? तो दोस्तों आगे हम लोग बढ़े बढ़े क्या? बिल्कुल बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। आप एक बार ध्यान से देख लीजिए, काम की चीज़ें हैं सारी। चलिए तो आज के अगले क्वेश्चन देखिए, फिर क्वेश्चन सुंदर है, टवर्ग। टवर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। अच्छा बताइए, टवर्ग जो होता है, ध्यान देने वाली बात है, टवर्ग, तो ट वर्ग में ट का उच्चारण स्थान क्या हो सकता है? बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। ट, आप ट बोलिएगा ना तो आपका जीभ जो है ऊपर सटता है, ट ट ठ ड ढ, तो ये हो जाएगा आपका मूर्धा हो जाएगा। दोस्तों याद रखिएगा जितने भी ट वर्ग होते हैं वो मूर्धा से उच्चारण होते हैं। अभी आपको मैंने बताया था कवर्ग, कवर्ग आप समझते हैं ना, कवर्ग का मतलब क्या हुआ, जो कंठ से उच्चारण हो। दो बातें समझ में आ गया। और चवर्ग भी याद कर लीजिए, चवर्ग, चवर्ग जो होगा तालु से होगा। किससे होगा? तालु से होगा। किससे होगा? तालु से होगा। किससे होगा? तालु से होगा। पवर्ग जो होगा ओठ से होगा। याद हो गया? फिर से रिवीजन कीजिए, मुझे बताइए आप लोग। कवर्ग किससे होगा? कंठ से होगा, है ना, ठीक है। और पवर्ग जो होता है ओठ से, प फ ब, आप देखिए आपका लिप्स सटेगा। और तालु के बात है च छ ज, है ना। तो आप समझ सकते हो इस बात को कि जो आपका चवर्ग होता है वह तालु से होता है, और टवर्ग जो होता है, टवर्ग, वो आपका मूर्धा से होता है। चार बातें याद हो गई। अब कोई कहेगा दंत से किसका होगा, तो तवर्ग जो होता है वह दांत से होता है। याद रहेगा? एक बार सब लोग बताइए कमेंट करें, क्लियर यहाँ तक, हाँ या ना? आप कमेंट भी कर दीजिएगा, टाइप भी कर दीजिएगा, टाइप करने से याद हो जाता है। टाइप कर दीजिए सारे आंसर को कि किसका उच्चारण क्या होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद। तो दोस्तों ये चीज़ आप तो कर ही सकते हो, देख लीजिए यहाँ पर अच्छा से देख लीजिए इसको, मैं जूम कर देता हूँ और अच्छा से आप समझ लीजिए इस चीज़ को, बहुत ही काम की चीज़ है ना। देखिए कंठ से क्या होता है, अ हो गया, कवर्ग हो गया। इसके साथ याद रखिएगा ह जो होता है और विसर्ग, ये कंठ से होता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है अ आ, अ आ, कवर्ग, ह, विसर्ग, ये सारे के सारे कंठ से होंगे। जहाँ तक तालु की बात है दोस्तों, अभी मैंने बताया था चवर्ग, तो इसमें छोटी ई, बड़ी ई, य और श याद रखिएगा, छोटी ई, बड़ी ई और साथ में चवर्ग और इसके साथ यस, यस याद रख सकते हैं, है ना, यस। मूर्धा से देखिए बताया था आपको, वो मूर्धा टवर्ग बताए थे, और इसके अलावा याद रखिएगा र हो गया और श हो गया और आपका री हो गया, है ना। इस चीज़ को एकदम दिमाग में सेट कर लीजिए, यहाँ से डेफिनेटली एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल ही जाएगा। दंत वाला तो बताए थे तवर्ग, और इसके साथ लस याद रखिएगा, तवर्ग के साथ लस यानी ल और श। ओष्ठ की मैंने बात किया था आप लोग को तो पवर्ग, और इसके साथ याद रखना है उ, छोटा उ, बड़ा उ। तो आपने क्या समझ में आया कि कंठ से हो जाएगा अ आ, कवर्ग, ह अभिसर्ग, तालु से क्या हो जाएगा छोटी बड़ी ई, चवर्ग, यस। मूर्धा से क्या हो जाएगा टवर्ग, री, र और श। दंत से क्या हो जाएगा तवर्ग, लस। ओठ से क्या हो जाएगा छोटा उ, बड़ा उ और पवर्ग। अब आ गया नासिका और मुख, ध्यान दीजिएगा इसमें क्या होता है।
ये भी काम की चीज़ है, है ना, देख लीजिए। तो नासिका और मुख की बात करें, जो पंचाक्षर होता है, पंचम अक्षर जो होता है, जैसे अड़ हो गया, है ना, अनुस्वार वाला, चंद्रबिंदु वाला, सब के सब या ये आपके नासिका और मुख से होता है। और उसमें ध्यान दीजिएगा, कंठ और तालु को कंठताल, कंठतालव्य बोलते हैं, कंठता तालव्य बोलते हैं। ये ए और ए, अगर एग्जाम में बात करते हैं ए और ए का उच्चारण किससे होगा, कंठ और तालु से होगा, इसलिए कंठतालव्य बोलते हैं। और कंठ और ओ से क्या होगा, ओ औ, ओ औ, ये आपके कंठ और यानी कंठोस्य से होता है। दंतोष्ठ्य से किससे होगा, व का। ये सारे के सारे इन्फॉर्मेशन आप दिमाग में सेव कर लीजिए, आपको बार बार इससे क्वेश्चन देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, हम लोग प्रैक्टिस करते हैं, जानते हैं इसमें क्या-क्या क्वेश्चन इससे आधारित मिल सकता है। चलिए तो इसको मैं वास्तविक रूप में लाता हूँ और आगे बढ़ाता हूँ। देखिए अभी ब आ गया, ब किस में आता है जी, प में। तो पवर किससे होता है, ओट्स। आप बिल्कुल सही जवाब दे दोगे ना, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन आप जवाब दीजिएगा, है ना। देखिए ग आया है, तो ग किस में आता है दोस्तों, क ख ग घ, किस में आएगा, कमेंट कर इसका राइट आंसर क्या होगा। आपके दिमाग में जा रहा होगा हाँ यही आंसर होगा। तो अभी मैंने बताया था कि अ आ कवर्ग ह विसर्ग, ये सारे के सारे किससे होते हैं दोस्त, तो कंठ से होते हैं। बिल्कुल सही जवाब है। च वर्ग मैंने अभी बताया था आपको, च वर्ग बताइए किससे होगा, क्या इसमें ए ऑप्शन, बी ऑप्शन, सी या डी, इसमें से कौन सा राइट होगा, जल्द से जल्द इसका जवाब दीजिए। तो जो भी जा रहे हैं, देखिए मैंने बताया था आपको, याद फिर से आ गया, तालू वाला ट वर्ग बताया था, च वर्ग बताया था, प वर्ग बताया था और क वर्ग बताया था। ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में, देखिए बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि आपको यहीं पे याद हो जाएगा, घर पे याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो चलिए दोस्तों, देखिए फ आया है, अभी तो बता देना चाहिए यार, प फ व किस में आता है, अभी तो बताए थे ना। चलिए ये क्वेश्चन मैं यूँ ही बता दूँ आपको, ओट्स से हो जाएगा। आज के अगले क्वेश्चन तो बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए फिर द आया है, द किस में आता है, त थ द, तो तवर्ग किस में आता है जी, तवर्ग। तो आप लोग सही जवाब देने दीजिएगा, तवर्ग किस में होगा, तो बिल्कुल आप लोग जवाब देने के प्रयास करें। द की बात हो रही है, द है ना, तो द किस में आती है, त थ द, अभी बताया था दंत, तो आपका ऑप्शन डी के साथ जाइएगा, है ना।
दोस्तों यहाँ फिर से आपको बता, देखिए यहाँ पर दंत वाली कहानी है ना, तवर्ग, इसके साथ लस याद रखिएगा, ये किससे होती है, दांत से होती है। ये सारी बातें फिर से मैं आपको बता दिया हूँ, एक बार फिर से देखिए और टेस्ट लगाइए। आइए और देखिए घोष और यानी घोष और घोष क्या होते हैं, इसके बारे में आप लोगों को क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो आपको एक छोटी सी जानकारी दें, जो अस्पष्ट व्यंजन होते हैं, कौन से व्यंजन अभी बताए थे आपको कौन से होते हैं, पच्चीस गो होता है क वर्ग से लेकर प वर्ग तक। तो उसका प्रथम, जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैंने लिख दिया, एक सेकेंड, क लिख दिया पूरा, यहाँ क ख ग आप समझ लीजिए, यहाँ लिख दिया च छ, लिखने में दिक्कत है भाई साहब, उसे लिख दिया है ना। उसके अलावा देखिए आपका ट भी लिख सकते हैं, ठ लिखने में दिक्कत है, है ना। तो आपको मैं ये बताने वाला हूँ कि जो भी क वर्ग है, च वर्ग है, ट वर्ग है, त वर्ग है, प वर्ग है, जो पहला और दूसरा, ध्यान दीजिएगा, पहला वर्ण और दूसरा वर्ण जो भी आपको जहाँ भी दिखाई देंगे स्पष्ट व्यंजन के, वो सारे के सारे अघोष कहलाएंगे। क्या मेरी बातें समझ में आई? एग्जाम में पूछ दे आपको छ जो है, इसे पूछ देगा निम्नलिखित में से कौन सा अघोष है, जिसे क्वेश्चन आप देख रहे हो, ऑप्शन में छ भी हो सकता है, ठ भी हो सकता है, त भी हो सकता है, प भी हो सकता है, फ भी हो सकता है, समझ रहे हो ना। जो आप क ख ग भी मैंने ऐसी बताया आप लोगों को, क ख जो होता है क ख ग घ ङ, तो ये जो पूरे के पूरे जो सीरीज हैं क वर्ग से लेकर आपके सीधे कहाँ तक, प वर्ग तक, इसका पहला और दूसरा यानी क और ख, इसका च और छ, इसका ट और ठ, ये सारे के सारे अघोष कहलाते हैं, ध्यान दीजिएगा। और जो बच गए उसे हम लोग घोष वर्ण कहते हैं, याद रख लीजिए, क्या कहते हैं, घोष। ये पहला और दूसरा बारह हो गया, तो और बाकी कौन रह गया, तीसरा रह गया, चौथा रह गया, पांचवा। तो याद रखिएगा अघोष के लिए बारह और सघोष या घोष के लिए तीन सौ पैंतालीस, यानी तीसरा चौथा पांचवा। तो दोस्तों इतना समझाने के बाद अगर आप सही आंसर नहीं देते हो तो फिर तो गड़बड़ है। बताइए इसमें कौन सा होगा। देखिए जो ग है ये तीसरा है, ल की बात तो होगी नहीं, और ये जो चौथा है, तभी मैंने बताया तीन सौ पैंतालीस, ये तीन सौ पैंतालीस जहाँ होगा घोष होगा, घोष वर्ण होगा या सघोष वर्ण होगा। और जो बारह होगा तो देखिए तो पहला ही आ रहा है च, जो बारह का रूल फॉलो करेगा वो हो जाएगा अघोष। आप सही जवाब दे रहे हो तो आपका ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों आप सभी को सारी चीज़ बिल्कुल समझ में आई होगी, और जो भी बच्चे ने, जो भी दोस्तों ने शेयर किया उसके लिए थैंक यू, और जो नहीं किए उनके लिए भी, क्योंकि वो समझ नहीं रहे हैं। अगर इसी पर क्लास को देखना है, रेगुलर देखना है, तो लाइक शेयर तो रुकनी नहीं चाहिए। और दूसरी चीज़, जो नए हैं सब्सक्राइब भी कर लेंगे तो मज़ा आएगा, तो बात बनेगा। फिर आगे क्लास आपको मिलेगी टॉपिक बाई टॉपिक। देखिए आपको सघोष अघोष के बारे में थोड़ा सा जानकारी दे दें, उस समय सब लोग परेशान थे। जिन वर्णों के उच्चारण में जो स्वर तंत्रियां होती हैं, ठीक है ना, उसमें कंपन नहीं होता है, उसे क्या कहते हैं? अघोष। देखिए यहाँ लिखा है प्रत्येक वर्ग का प्रथम और द्वितीय। देखिए तो ये कवर्ग हो गया, चवर्ग हो गया, टवर्ग हो गया, तवर्ग हो गया, पवर्ग हो गया। तो सब में देखिए पहला और द्वितीय जो अक्षर हैं, वर्ण हैं, ये सारे के सारे क्या कहलाएंगे जी? अघोष कहलाएंगे। और साथ में याद रखिएगा स स स स ह छोड़ दीजिएगा, जो उष्ण व्यंजन होते हैं सिर्फ ह को छोड़कर ये सारे के सारे क्या कहलाएंगे आपको? अघोष कहलाएंगे। उम्मीद करते हैं जानकारी आपके काम की चीज़ है। कॉपी कलम निकालिए, आराम से इसको लिखिए। आपका इतना बेहतर मैं क्लास दे रहा हूँ ना, सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा, दोबारा पढ़ने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। समझ में ये बातें आ रही है ना? मुझे नहीं लग रहा है कि फिर आप किसी को दिक्कत हो। आपको कुछ को दिमाग में चल रहा होगा सर ये ये वाले भाई साहब, ये वाले भाई साहब और ये वाले भाई साहब, ये सारे के सारे घोष वर्ण हैं। कौन से वर्ण है? घोष कहिए या सघोष वर्ण कहिए, है ना। और उसमें उष्म व्यंजन आ जाता है, और इसमें जो ह बच रहा है ना, ये सारे के हो जाएगा इसी में घोष के अंतर्गत आ जाएगा। तो मुझे लग रहा है कि सघोष सघोष में किसी को दिक्कत नहीं होना चाहिए अब इतना बताने के बाद। आइए कुछ आगे भी देखते हैं। अब आता है स का उच्चारण स्थान बताना है। देखिए थोड़ा सा यहाँ मिस टाइपिंग है, लेकिन आप समझ सकते हैं। चलिए तो दोस्तों स का उच्चारण स्थान क्या होता है? स। अभी आप लोगों को मैंने जो चित्र दिखाया था स लस, याद आ रहा है कुछ? बिल्कुल याद आ रहा होगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, है ना। तो जो भी जा रहे होंगे तालु, चस जब पढ़े थे ना, तो बिल्कुल तालु वाले इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। तो दोस्तों आज के अगले क्वेश्चन की तरफ बात करें ई। देखिए बताया तो छोटी ई और बड़ी ई, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ या ना बोलिए। ई के बारे में बताया तो छोटी ई और बड़ी ई, तो ये किसके साथ जाएगा? बताया थे चवर्ग, यानी छोटी बड़ी चवर्ग, याद आ रहा है? तो चवर्ग का उच्चारण स्थान क्या होगा बताइए जल्दी।
इसी में छोटी और बड़ी दोनों आता है ना। तो क्या राइट ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? जल्द से जल्द बताइए क्या होने वाला है। तो जो भी ऑप्शन बी के साथ जा रहे हैं बिल्कुल वह सही दिशा में जा रहे हैं। एक मिनट ही तो गड़बड़ हो गया, चलो आगे बढ़ो जी। ये वाला राइट होगा बी। ओके बिल्कुल ओके। देखिए फिर यहाँ से आपको वही चीज़ दिखाने के लिए ला दिया हूँ, दिख रहा है। मैं बार बार इसको क्यों दिखा रहा हूँ, ताकि आपको याद हो जाए। आप इसे लिखिए, देखिए, याद हो जाएगा। प्रैक्टिस बार बार देखिए। अगर आपको लगता है कि आज क्लास एक बार में हमको अस्सी परसेंट समझ में आया तो आप बार बार इस वीडियो को देखिए, आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। आइए आज के अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, है ना। लॉ की बात हो रही है। देखिए अभी मैंने आपको बताया लस, यहाँ ध्यान दीजिएगा, उम्मीद करते हैं आप आंसर दे दीजिएगा। लस याद आ रहा है, लस, ज़रा गौर फरमाइए दोस्त, यहाँ क्या लिखा हुआ है, लस। तो लस किस में होता है, तवर के साथ और लस, है ना। तो तवर किसमें आती है, दांत। यहाँ भी देखिए त है तो यहाँ भी त है, दांत तवर, इतना तो आसान क्या हो सकता है, इससे आसान क्या हो सकता है दोस्त, बताइए। लस, तो बताइए क्या आंसर होगा इसका, क्या ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। आपको इतना बेहतर पढ़ा देंगे ना, आप कल्पना नहीं कर सकते हो। सारे ग्रामर करा देंगे, बुक करा देंगे। कब सब आप लाइक शेयर सब्सक्राइब अच्छा खासा करते हो, मेहनत थोड़ा आप भी करते हो, तो आपका सिलेबस ऑन द स्पॉट ख़त्म होगा, इसी चैनल के माध्यम होगा, प्रैक्टिस भी चलेगी, अब बेहतर रिजल्ट भी होगा, है ना। तो चलिए दोस्तों, आपने सही जवाब दिया होगा, मुझे पता है डी ऑप्शन के साथ जा रहे होंगे, इसमें कोई शक ही नहीं है। तो चलिए दोस्तों, हिंदी में अभी शुरू में बताया था आपको, याद है, हिंदी में जो ह्रस्वर होते हैं वह कितने होते हैं। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, ह्रस्वर की बात हो रही है। चलिए बताइए ए बी सी डी क्या आंसर होंगे। चलिए, जिसका आंसर अगर चार आ रहा है तो बिल्कुल इसका जवाब सही है, यानी ऑप्शन बी के साथ जा रहे होंगे। तो अ के उच्चारण स्थान देखिए आपको शुरू में बताए थे अ आ क वर्ग, तो क वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होगा, बिल्कुल जो जा रहे होंगे कंठ के साथ, बिल्कुल सही जवाब है। अब ये सब क्वेश्चन आप समझ गए हो। अब देखिए बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, आपको बताए थे री र स, याद आ रहा है, किसमें था ये बातें, याद आ रही है कि भूल रहे हो, क्या फिर से याद दिलाना पड़ेगा? ऐसा चीज़ आपको फिर से दिखा देते हैं पीछे करके, यहाँ देखिए दिख रहा है री र अ श, तो इसका उच्चारण स्थान क्या होगा? अब आप फटाक से इसका आंसर बताने का प्रयास कीजिए, है ना। चलिए बिल्कुल आप सही जवाब दोगे, मुझे भरोसा है। अब बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? क्या ऑप्शन ए होगा? एक सेकंड दोस्त, ये क्यों इधर से उधर हो रहा है? ए बी सी डी या इनमें से क्या होगा? कमेंट करें, सही जवाब दें। जो अगर ए के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही जवाब में जा रहे हैं, इसमें कोई शक ही नहीं है, है ना। देखिए अभी बहुत सारे बच्चे कंजूसी कर रहे हैं, लाइक दिख रहे हैं बहुत कम किए हैं, गलत बात है दोस्तों। शेयर कीजिए और इसी प्रकार चैनल पर बेहतर तैयारी करना चाहते हैं नोट्स और कंटेंट के साथ तो लाइक शेयर कर लीजिए, साथ में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, है ना। आइए देखिए, सो फिर घोष वर्ण आ गया ना वो बताया था आप लोगों को, चार तीन सौ पैंतालीस, बारह होगा घोष के लिए और तीन सौ पैंतालीस यानी तीसरा वर्ण, चौथा वर्ण और पांचवा वर्ण। बताइए तो इसमें तीसरा चौथा पांचवा वर्ण कौन है? या आपको बताया था एक और चीज़ याद आ रहा है, जो उसमें स स स थो, तीनों जो स था उष्ण व्यंजन में वो सारे के सारे क्या थे? अघोष थे। एक ह बच गया था जो आपके सघोष था, आई मीन्स घोष था। याद आ रहा है? क्या इसका जवाब दे दोगे? बिल्कुल जवाब देना होगा भाई। चलिए फटाक से इसका आंसर बताने का प्रयास करें करें। तो बिल्कुल आपको बताए थे जो ह है ये सघोष है, है ना। एग्जाम में सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। अब देखिए कह रहा है किसका उच्चारण कंठ से होता है? बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। कंठ से किसका उच्चारण होता है? क्या ऑप्शन ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा? क्या आंसर होने वाला है? तो जो भी जा रहे हैं अगर डी के साथ तो बिल्कुल सही जवाब, इसमें कोई शक ही नहीं है ना। आइए फिर देखिए, शुरू में आपको बताए थे अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी होती है, अंतस्थ वर्णों की संख्या कितनी होती है, है ना। तो आपको बताए थे अंतस्थ, स्पर्श, तो स्पर्श वाला अगर स्वर पूछे याद आ रहा है, स्वर कई गो थे? ग्यारह गो है। उसके अलावा टोटल वर्ण कितने हैं? बावन गो, याद है, बताए थे आपको। अगर पूछे अंतस्थ कई गो है? चार गो है। उष्ण पूछे चार गो है। ये सारी बातें भूलना नहीं, इसमें बिल्कुल जो सी के साथ जा रहे होंगे बिल्कुल सही जवाब जा रहे हैं। आइए दोस्तों फिर से देख लीजिएगा, लाइक शेयर जो भी आप कर लीजिएगा, इतना तो भरोसा आप लोग पर है। आइए एक और सुंदर सा क्वेश्चन देखते हैं। य को किस वर्ण के अंतर्गत रखा गया है? जो य जो होता है इसको किस अंतर्गत रखा गया है? तो बिल्कुल आप सही जवाब जानते हैं कि यह जो है क्या होगा? संयुक्त अर्ध स्वर, अर्ध व्यंजन या व्यंजन।
तो बिल्कुल जिसका भी डी आंसर आ रहा है वो सही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर इस चीज़ को आप तो देख समझ सकते हैं, ये तो बार बार देख चुके हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं। घोष के बारे में बात आ रही है, घोष तो आप जानते हैं इसमें ह हो जाएगा। अब पूछ रहा अंतस्थ व्यंजनों की संख्या आपको तो पता है ना, अभी बताए थे चार हो जाएगा। देखिए म का उच्चारण स्थान प फ आपको बताया था प वर्ग, प वर्ग, तो प इसी में ना था प फ भ म, तो क्या हो जाएगा, ओट्स हो जाएगा। बिल्कुल आपसे जवाब दे चुके हो। आगे बढ़ते हैं, सारे क्वेश्चन जान चुके हैं, है ना। फिर सबको बता दें, यहाँ पर भूल गए होंगे तो देखिए अंतस्थ व्यंजन कई गो, चार गो, ऊष्म चार गो, संयुक्त चार गो, है ना, देख रहे हैं यहाँ पर। और जो अपने हिंदी के अपने स्वर होते हैं, स्पर्श कितने हैं, पच्चीस, स्वर कितने ग्यारह, सारे चीज़ आप देख लीजिए डेटा में बहुत ही सुंदर है। चलिए तो उम्मीद करते हैं आगे बढ़ा जाए। य और ल को कौन सा व्यंजन कहा जाता है? बहुत ही सुंदर जवाब है और सुंदर क्वेश्चन है। देखिए तो य और ल को क्या कहा जाता है, यहीं पर समझ लीजिए, य और ल को क्या कहा जाता है। तो मुझे लग रहा है कि आप सही जवाब दोगे, है ना। चलिए सही जवाब देने के लिए रेडी हो जाइए। तो उम्मीद करते हैं, इतना तो उम्मीद कर ही सकते हैं आप लोग से, ठीक है। देखिए कहाँ से कहाँ चला जा रहा है, ये भी मजाक कर रहा है बहुत। आइए और लोगों को क्या कहिएगा बताइए, बोलिए बोलिए। बिल्कुल आप सी ऑप्शन का साथ जा रहे हो, मुझे उम्मीद है, भरोसा है इस चीज़ का, ठीक है। आज के अगले क्वेश्चन की तरह देखते हैं। हिंदी में अनुवांशिक वर्णों की संख्या कितनी होती है? बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है। अनुनासिक वर्णों की संख्या कितनी होती है? तो जानकारी के लिए आपको बता दें, हाँ या ना बोलो। तो जो पाँच के साथ जा रहे हैं बिल्कुल सही जवाब जा रहे हैं, जो नाक से बोला जाता है हमेशा, है ना। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको क्लास बहुत ही अच्छी लगी होगी। Thanks for watching. और इसी पर क्लास करना है तो लाइक से रुकना ही चाहिए, और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि इसी प्रकार के वीडियो आपको डेली मिले। अगले किस टॉपिक पर पढ़ना चाहते हैं कमेंट करें, और उम्मीद करते हैं कि आपको मज़ा आया होगा, बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, है ना। तो वेट फॉर नेक्स्ट क्लास, तब तक के लिए लाइक शेयर जो कर ली है अच्छी बात है, जो नहीं की है कर लें, और चैनल को सब्सक्राइब जो नहीं की है कर लें। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत। ओके।